आम की गुठली ग्राफ्टिंग के लिए आम का छोटा सा पौधा ले लेते हैं और एक आम की डंडी ले लेते हैं जो चार इंच होती है और आम के गुठली वाले पौधे को चार इंच की उचाई पर उसको काट देते हैं काट करके उसमें 20 से चीरा लगा देते हैं चीरा लगा देने के बाद आम की जो डंडी लिए रहते हैं उसको चील लेते हैं चील करके उसको वी सेप में बना देने के बाद उसको चीरा वाली जगह पर बैठा देते हैं अच्छी तरह से और उसके बाद फिर उसको ग्राफ्टिंग टेप से अच्छी तरह से खुब तरने जा सके और फिर उसके बाद उस डंडी को अच्छे से एक वाली थीन से धक देते हैं धक देने के बाद उसको नीचे से खुब बढ़ियां से बांद देते हैं मात देने के बाद उसको खरीब 15 दिन के बाद फिर उसको खोल कर देखते हैं उसमें जो है छोटे छोटे पत्तियां निकलाती हैं तब समझ लिजी ग्राफ्टिंग हमारी तैयार हो गई है झाल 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 झाल